लोड़ा जी का स्वागत हुआ वो मंगल प्रभात हैं और प्रभात की किरने जो हैं वो शेल पर गिरती हैं, शेलेश पर गिरती हैं, हिमाले पर गिरती हैं जब सुरी की किरने गिरती हैं, मंगल प्रभात होता है, तब सेलेश जो है वो अपनी संपुर्णता और समगरता को लेकर के चमकता हुआ दिखाई देता है, अभी हाथ पाओं कट रहे थे बीर रसका कभी जो है, हाथ खाट डालेंगे, पाओं काट डालेंगे, जबान काट डालेंगे, अरे तिरे कुछ काटने पीटने के सिवा है, क्या तिरे पाज, क्या दरजी का काम करता है कि इदर से हाथ काट दिये, उदर से जेब काट दिये, उदर से पाओं काट दिये, य यह पजामे में कालर लगाते हैं, यह सा पजामा सी देते हैं कि उसमें कालर लगा देते हैं, पजामा तो नहीं पहना जा सकता ना, पजामे में कालर लगाने का काम जो है, वो कोई हाश और व्यंग का ही कभी कर सकता है, वीर्लिस का तो यही करेगा, एक कुमारे दो मर जाए, तीसरा देशनत से मर जाए और मरे के नीचे जिन्दे गुस गए चार पाउं से घोड़ा मारे पांचवां मुझ से जाए चबाए अब चार पांचवां मुझ से घोड़ा मार रहा है पांचवां मुझ से चबा रहा है तो खड़ा कायते बड़ी बड़ी विचित्रताइं होती वीर रस्की कविता में आति शयाति शयोक्ति अलंगकार का प्रयोग करके इन रचनाओं को विद्रूपता के साथ प्रस्तुत किया जाता लेकिन हरियों पमार उन कवियों में से हैं जो चिंतन के साथ अपनी बात रखते हैं इस से ज़्यादा तारीफ नहीं हो सकती आपकी और चाय जित्ती बड़ी डिग्री लियाओ डिग्रियों से काम नहीं चलता काम तो कविता से ही चल रहे है अच्छे पेसे देतने हैं संकर जी एक मेरे को छोड़के नहीं पूशो बेटे संकर जी आज तक मैंने इसे पेसे मांगे होए तो कभी है मैं इसे अपना परिवार मानता हूँ परोपकार मानता हूँ पूरा हित मानता हूँ परोहित मानता हूँ मंगल प्रवात लोडा जी बिठे हुएं, सेलेश लोडा जी बिठे हुएं, बीच में रोडा जी अटिके हुएं तो ये ठीक ऐसा जैवंती बहन, इस देश की जैजे कार हो, इस देश की जैजेवंती हो इस मंगल कामना को लेकर के हम हसते हैं मुसकूराते हैं आबाज लगाते हरान खुशी हरान हसी हर्वक्त अमीरी है बाबा जब आशिक मस्त फकीर हुए तो क्या दिल्गेरी है बाबा काशी ढूंडी मतुरा ढूंडी रस्ते में हरी द्वार मिला जोगी बनकर फिरे दर बदर मगरना वो दिल्दार मिला मगरना वो दिल्दार मिला वो दिल्दार तभी मिलता है जब हरी ओम गाता है हरी ओम ने पहले ही कह दिया था कि वो तभी आएगा जब मैं खड़ा हो जाओंगा तो इसका वैसा लगता है कि चेतक को पता था कि जब मैं डखार मारूंगा तभी माराना परता आप आएगा अब वो आगे आए उल्टा क्या बोल सकते थे उल्टा बोल सकते थे तो वो सुल्टा हो जाता मैं चाहता हूँ कि इस वाता वरन को आपकी तालियों की गलगला हट मिले शेलेश का परिचे देने की कोई जरूरत नहीं नित्य आपके सामने खड़े रहते हैं वो आप उन्हें देखते हैं सुनते हैं उनका क्या परिचे है आज वो कविता के मंच पर निकट दर्शन से हमारे शाक्षादकार को कर रहे हैं जो अरदार तालियां बजाओ सेलेश आओ मा सरस्वती को प्रणाम करता हूँ आप सभी की उपस्थती को प्रणाम करता हूँ परुपकार के समंच के जो सदस से सेम जैकेट में बैठे वे हैं उन्हें परणाम करता हूँ इससे जाहिर होता है आपकी कारेकारणी में एक के कपड़े की दुकान है और उसी नहीं आइडिया दिया होगा कि ड्रेस कोड होना चाहिए 600 रुपे में किसने मंग वे कवियों के लिए देश भक्त 600 जिकी जैकेट मांग रहे हूँ बहुत बढ़िया बहुत देर से मैं भी सुन रहा हूँ सतन जी जो कभी लोग है इनसे बस मुझे एक ही आपती है कविता तो जितनी सुनाते हैं उतनी सुनाते हैं भिंद भिंद प्रकार से तालिया मांगते हैं ऐसे ताली बजाो और वैसे ताली बजाओ और तालीों का पहाड़ खड़ा कर दो, तुम्हारे बापका राज है क्या? ये क्या कोई ताली बजलने वाले हैं? ये तो इतनी लंबी कविता अंत तक मैं शही दोने वाला था जब एक लाइन में बात हो सकती है तो साड़े तीन सो लाइन अथारा बार अंतिम पंगतियां आई जैवंती बैन ने पीछे से कहा कि मैं फूलों का गुल्दस्ता देना चाहते हूं मैंन का वही रूख जाना नहीं तो दो कविता हैं और सुना देंगे कि कभी अभावेश में आ जाता है मेरे तो बहुत बड़े भाई है मैं इनको बहुत बहुत महबबत करता हूं बहुत प्यार करता हूं लोग कि कहते हूं यह सारे अगरवाल जैन उस्वाल बैठें वहां पे आप तलवार निकाल रहे हूं और मोदी जी देखिए बहुत समझदार आदमी है क्यों युद्ध करो अपना गोला बारू फालतू है क्या जब अगला देश बरबाद होने के लिए आत्म समर्थ है तो हमें कुछ करने की आवश्क्ता है क्या हम हिंदुस्तानी लोग अपना सॉल्यूशन कैसे हम वैसे ही प्रसंद हो जाते मान लिजी अमेरिका में किसी के घर पर लाइट चली जाए तो क्या करता है पावरा उसमें फोन करता है जापान में लाइट चली जाए तो अपना फ कि अधिन को बहुत राय देना चाहता हूं कि यह समझते ही नहीं क्योंकि हिंदुस्तानी आदमी वैसे किसी को आगे बढ़ने तई नहीं से आप रस्ते में कार चला हो और हिंदुस्तानी कोई भी किसी किसम का पास में चल रहा हो आप सतंद गुरू आप गारी धीरे चला हो प क्योंकि यह हमारी परमपरा यह हमारी मानता है हम जो कुछ करते हैं वह सोथ समझें आप क्या पोडूं खेच ना चाहते को नहीं कीच ना चाहते हो तो हमारे मंगलप्रबाद जी और राजपुरोई जी तो बहुत बढ़िया MLA है बाकि कई MLA सिर्फ होने की acting कर रहे हैं कि वो हैं लेकिन मंगलप्रबाद जी आप बैठे हैं राजभाई आप बैठे हैं बहुत बढ़िया वो तो जो हुआ सो हुआ तो ठीक है हमारी संस्तिती है ऐसी ठीक वर तर्फ नहीं करनी चाहिए रजयस्तान में हमार ऐसी रूता है हम राजस्तान के लोग होते हैं मरवाडी खास तसमाम जानते हमें क्या करना चाहिए तो थीक है हम वह दे mets इसलिए जानते हैं कि हमें बिजनेस सिखा जिए आप के तो सत्तन जी करते हैं शंकर केद्रीवाल जी से पैसे नहीं मांगते अरे मांगो उससे जो दे अगला 15 साल से हमारे लिए तो परोपकारी कर रहा है और पूरे देश में केद्रीवाल हो तो ऐसा मैं कहता हूँ अरविन केद्रीवाल को तू कैसा केद्रीवाल है उन्चास दिन में निपड़ गया इनको आके देख जब से संस्था बनी अगला अध्यक्स है यह होता है केद्रीवाल है है संजाओ उसको संकरभाई गो संजाओ माना दिव हो आग तो आग जी करते में यकिन रखते प्रेक्टिकलो के संजाओ कभी आईये पढ़र या हमें बच्छपन में सिखा जया जाता है कि बिजनिस कैसे किया जाए हम इतने प्रैक्टिकल हो गए हमारे तो आदमी काम ऐसे करता है कि मत पूछी आप देखे आप कहरते हैं मैं अधियूम जी की कवता है सुन्दा था कवता में बेडिया चुहा शेर बिल्ली गीदर आदमी की बात कर लो यार हर चौथी लाइन में जानवर फसावा था अच्छा जानवर भी हमारे डास्तन का बहुत कमाल का होता है गार भी बिमार पढ़ गया तो बो जो है अरे हाँ हाँ बिल्कुल एक दम आपके साहने पेश कर रहा हूं आप देखो तो सही अभी आप देखो कैसे तड़पते पे नजर आओगे उसके बाद एक कविता में कुर्शी मांग ली नेताओं के खिलाफ बोल रहे थे मारवाण के उलाद तो अभी आके खड़ी हुई है विससली मारवाणी आता है तो क्या मलग हो जाता है अपको टिकिट मिला में जानता हूं मैं अच्छे से जानता हूं आपने चुनाव नहीं लड़ा मालू है जब आजमी को कि जब आर जाएंगे तो लड़े क्यों ये समस तो वह प्रची के उपर उनका पालतु मुर्गा भी था अच्छा हमारे तो बीवी ने का कि देखो तुम्हार बुखार बुखार बहुत ते जा रहा है एक डॉक्टर ने का चिकन सूप पिला दू तो ठीक हो जाओ के तो मुर्गा वहां से बोला कि मालकी ने एक बार ख्रॉस हम मुर्गे के बीचे हाथ दो के पुड़े हो या यह जो क्रॉसिन का मज़ा बिलावल भुट अब उसके उपर कोई बात करने की चीज है उसके उपर क्या बात की जाए मदन मोहन दानिश का एक बहुत खूबसूरत छेर है कि मायूस नहीं होते लाचार के आगे और बीमार क नो खुद कुछ पता नहीं है नहीं समझ में आवा तो आपने मतलब नहीं है ओंस जिंधगी में नहीं हूंगा कि ताली हना आट उ曲बता है कि इस उमर में जान दिया तो इस उमर में आजमी के अवसर खतम होते हैं अधिकार थोड़ी खतम होता है कि बताई आप एंचतिन जी मान लो किसी को डाइबीटी सो जाए तो क्या रेस्टोरेंट में बेट के मैन्यू कार्ड भी नहीं देखे चाल लेने देना उमर से यह तो भावनाओं की बात है यह हमारी भावना है बड़ी प्रबल होनी चाहिए और हम भावनाओं वाले लोग हैं आप भी मुझफरपुर से यहां तक आयो बिहार से कविता सुनने यहां तक मैं तो देखो ऐसी चीज़ों का अपने सास होना चाहिए अब मोदी जी के लिए आपने इतनी लंबी कविता पड़ी मैं तो एक शब्द में कहते हूं एक लाइन में कहो ना मुझे लगता है आज के लिए उनका एक भाशन की एक लाइन मैंने सुनी तो मुझे बड़ा अच अब बताएं सत्तन जी कुछ करने के आवश्यक्ता है यह राजस्थानी आज भी एक लाइन में बात करता है अब है राजबाई और वो भी यह तो एक मैं जोदपूर का रहने वाला सिरोई मेरा नलियाल दोनों ही जगे के लोग बैठे वर एक तो लोड़ा ही है यह तो मेरा परिवार है मेरे को कोई कहता आप मंगल जी के भाई है मैं मना करता ही नहीं भाई जब फोकट में रिष्टेदारी बन रही हो तो अभी शेक अभिन्दन के साथ एकाज बिल्डिंग तो अपने भी इससे में कभी आई सकती है कि अरे बिल्डिंग नहीं तो फ्लेंटी सही अपना और क्या ले रहा देना क्योंकि रास्त मेरे बहुत पुराने कॉलेज के जमाने के दोस्त हम एक ही कॉलेज में रहे हैं हम यह नहीं कि कॉलेज में पढ़े हैं हम एक ही कॉलेज में रहे हैं पढ़े लिखे होते तो यह य पर 15 रोपय का सिक का निकाला और इसीड वह न ढला और बोला बत्चों बताओ यह सका घुल या कि बहुत थागा बच्चे अब इसका था रहेंगा तो बोले यार कैसे बताया कोता तो आप अपनी जेप से नहीं निकालते तो मुझे तो मुझे तो मालूम है रहता यह जव्हाइब जैएँ में फट्रया बने बात वात बता रहा हूं लत बात जो ऐक पंटी की बात कर क्रते है और बजनेश की बात करते हैं और बिजनेस की बात कर लें penguin मटा मैधम segurançaं मह dwitaha आचा जी बता तो बहुत कमाल की बात अब सुनना मोहर भाई सटन जी उनकी प्रॉब्लम क्या बेचारों की उनके शब्द बात में निगलते एक्सप्रेशन पहले आजाता है ऐसा इसा है जो शब्द थोरा ट्रेवल करते हैं तो निगल के लेट आप एक्सप्रेशन अगले का पहले आजाता है तो एक दिन सुबही सुबह आया मेरे पास बोलें मैंने का क्या है रोटी मोटर साइकल तो बाजार जाबतो तो एक आदमी दित दोती क्लच में पसगी तो मैंने का तो थाट गी मैं क्यों कही बोले दोती तो मैंने का फिर बोले उसकी दोती पटी मैं जाने लगा उसने मेरा हाथ पकड़ लिया किदर मैंने का क्यूं बोले दोती पटी है पैसे दे मैंने का कितने की बोले 70 रुपे की मैंने 70 दी अब मैं जाने लगा उसने हाथ पकड़ लिया किदर कुझे पेले वो जाने लगा मैंने हाथ पकड़ लिया ऐता होता है ना तो मैं जाने लगा उसने हाथ पकड़ लिया बोले दोती पठेटेगे पैसे दे मैंने सत्त रुपे दियया अगला शात्सो दे गया और विहने का 700 क्युम्हें भोले खाली दोती पेहनी ती बोलो मैंने एक बार कहा के ताली बजाओ देखो पमार जी यह ऐसे मज़ेल हुआ कुमार आदमी और कर भी क्या सकता है यह तो देखो हम तो एक कविता का मतलब है थोड़े की साड़े तीन किलोमेटर चलती ही रहो अपने एक एक लाइन में बात होती है ना वो बड़ी महत्फून बात है और एक पंती की बात जीवन में जिस वाक्च में रस मिल जाए वो कविता है अगर सच मुच इस देश में कविताओं से कोई बदला वाता तो कबीर के बाद इस देश में कभी की आवशकता ही नहीं होती हम कविताओं से बदलने वाले लोग है तो हिंदुस्तान में आज में कोई बिजनेस करे कैसे में अमरिका गया बोले हमने मोबैल फोन बनाया तुमने बनाया क्या मैं जापान गया बोले हमने से सिमकार बनाया तुमने क्या बनाया चाइना गया बनाया उन्ने समें बैलेंस बना दिया तुमने क्या बनाया मैंने का मि अधियों पमार दर में आग लग लग जाए तो अगला फायर बिगड को भी मिच कोल देता है हम लोग ऐसे लोग है कि हमारे पड़ोस में कोई बच्चा था वो किसी ने उसने पड़ोस के गर कांश तोड़ दिया अब कांश तोड़ दिया तो जिसके घर कांश टूटा वाया बार और बच्चे के बाप से बोला है क्या कर रहा है अरे साथ छोड़ो हो तो गेलो है यह जो तो आदमी है अमरे लोग भी असे वह एक प्रेमी कोई दुख्यों कि अच्छा पानी में सभी निकल गया आजाता है सत्तनी एक प्रेमी कोई बिचार का दिल तूट गया दूट गया तो पैठा वाद नदी किनारे कंकर फैक रहा है से खार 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 थोड़ी दिर में भी मेंडग बाहर आगया मारवड का अरु बोले थारिवाली ने छक्कर में मारिवाले नुमा तो ग्यू बोड़े है कि आगे निकल के भार इए पहाशा का मज़ा यह आनन्द हमारी भाशा का है को जा रहे थे एक बंदर यर तोता प्लेन के अंदर अब तोता था हमारे राजस्थान का वह भी जोद्पुर्शाइट का और बंदर था किसी भी प्रदेश का चिरोई तो राजस्थान का वहनी से जा रहे थे तो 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 ने गंटी बजाई एरोस्टे साही बोले वाट डिवान बोले कुछ नहीं मजा लेवत हो बंतर को लगा यार ये मजे बोले ठीक है अपन भी बजा थे ने भी घंटी बजाई है आई एरोस्टे साही बॉनन बोले कुछ नहीं मजे ले रहा था अब उसे आया गुछसा उसे तो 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 ये बंडर दोनों को उठा के बार भेक दिया तो उड़ते वे तो तो और धे लिए एक बार आप बताये का हमारी भासा का ख़ाल है यह हम लोग है हैंसे कम शब्दों में से चीज़ें निकालने का जो आर्ट हमारे पास है वो हमारे ही पास है वो हमीद कर सकते हैं एक शब्द के अंदर कहने की बात आनी चाहिए पूरे इसके लिए प्यू खराब करना कु मुझे नहीं मालूँ आप क्या आर्थ लगा रहे हैं मित्वे का मतलब एक उलाद को ठीक ठाक पाल पोस्ट के बढ़ा कर सकते हैं तो दूसरी में खर्चा ज्यादा होता है इसलिए आप इस उमर में क्या सोचते हैं हसरे ऐसा ताली बजाते हैं धरम का काम करते हैं संसा का नाम परुपकार और ऐसी बातें सोचते हैं अच्छा तोड़े लगता है जीवन पर उमर देखो आपकी एसा नहीं होना चाहिए जीवन में सोच जो है आपकी स्वच्छ होनी चाहिए सोच नहों तो कुछ भी हो सकता है अब हमारे यह तो ऐसा ही अच्छा बंबी में तो हमारी ब में अच्छा सबसे पहले सीथी इतर सड़क पकड़ने का इस उसके सब से बीच में रहना तो मंदिर गिरें गशन बोले बीच पे नहीं बोलने का लेप मारेंगा तो मंदिर गिरेंगा राइट मारेंगा तो मजिद गिरेंगा मैंने का मंदिर भी गिराएंगा मजिद भी गिराएंगा एड्रेस बताएंगा कि दंगा कराएंगा कि हमारी भाषा ही ऐसी पूरी दुनिया के अंदर यह सिर्फ बंबई ऐसा शहर है जा आटो वाले है ना और और नहीं बजाते हैं आवज नहीं देते खाला जगड़ा हो जा बहुं कि कि किसको देंग कर रहा है मुड़ना हो तो टांग निकाल देता है आप जाओ कभी अंधरी जाइड में अधर आगनेनिंगेमिल के मुड़ता आदमी जघे नहीं मिलती चुलता है और मेरे यहां तो एरिया में खतरना लो कि cycle पे एक आदमी आ जा रहा था हाथ यूं किया पिर यूं कर दिया मैंने का इसका क्या मतलब ओले पहले मुड़ना था पिर केंसिल कर दिया कर लो क्या करेगा चांद और क्या करेगी चांद ने किसी का बाप कुछ नहीं कर सकता है हमारे आधमी प्रेम भी करता तो ऐसे ही करता है शमा मंगते में प्रेमा मंगते में शुर आप टीम महींने और फिर आप गलत सोच रहे हो फिर आप गलत सोच रहे हो फिर दो तिन महीने बार लेटर वेटर लाके दे दूगा बता दूगा सबूद के आदमी सोचता गलत है प्रॉबलम यही है ना किस देश का आदमी सोचता गलत है कहना क्या चाता है आदमी कहता कुछ है तो एक आजमी मिला में जिसके होट जले वे अरे में का होट कैसे जल गया बोले बीवी माय के जा रही थी स्टेल वे स्टेशन छोड़ने गया था खुशी के मारे इंजन चूम लिया अब क्या करेगा चांद और क्या करेगी चांद नी अतुल बैठा बतर निकल गए गया है अनुस्तान में आदमी ऐसी जब जाते है तो यही कहता है हमारे पिता जी अमसे पूछे ते ते कहां जा रहा है हम जवाब देते ते अभी आ रहो आज तक नहीं बताया कहा जा रहो है हुआ है कि नगे इसको करने काम थी नहीं है और हमारे पिटाजी किसम कह है बहुत खतरनायं है की फड़ोश ऴिटा civi Jakob believed बहुत कुछ खिलाया आपको दीजी एनोंने आजमुला दे दी पचाबी तो सही कि यही करेंगा क्या मेरे चाचा जी तो और भी महान है उनसे कोई अनाथाले के लिए कुछ मांगने आया है इनोंने दो अलाद दे दी शुरुवात करेंगा करेंगा कहीं से स्टार्टर चाहिए के नहीं चाहिए इसी कि खांदा नहीं परमपर हमारे पिता जी अच्छा कराऊ है अच्छा में लेकिन बहुत अच्छा लगेगा जब दो तो अगली बार यहां हो तो मंत्री की तरह हो एमेले की तरह नहीं हो हम यह चाहिए हम यह जरूर चाहेंगे कि हमारा प्रतिनित्व हो जदान सभा में और आप लोग हमारी आवाज को बुलंद करें जैवंती बेन आप जैसे सीनियर लीडर्स अरा की सीनियर्स का तो मैंने बता लगे लेकिन मैं ठा कहा इसके पहले ओछ क्या किया था खम उरत यह विर्रस के चोटे-गोटे कभी होते हैं रात को भी विर्रस जगता है चिल आचाने है मुझद लक्वा और GmbH q Freddieagner compete in the table of Auch बजद का रिक खा बुदे ना इंद पारा लिक पशा ली करेगा चांद और क्या करेगी चांद नहीं पड़िया आग और तेरे बहुत काम आएंगे जीवन के अंदर देखो काम आने वाली चीजे होनी चाहिए अच्छा हमको काम बच्पने सिखा दिया काम कैसी किया जाए हम तो किसी भी आदमी को काम पे लगा सकते हैं राजस्तानी आदमी को किसी को काम पे मैंने का मैं बगर किसी को बिना किसी हिंसा के पूरे देश को काम पे लगा सकता हूं कुछ मत करो सामने से एक ऐसा आदमी ढूंड़ो जिसको आपने जिंदगी में नहीं देखा और जिसने आपको नहीं देखा उसे नमस्ते करके निकल जाओ कुनो काम मिला था दो घंटे तक अगला काम में पीजी रहेगा इसे कहता है अहिंसक तरीके से देश को काम पे लगाना हिंसा करने की ज़रूद क्या देश को काम पे लगा दो छुटी ये को ये तरीका होना चाहिए ये तरीका हमें आता है इसलिए अच्छा मैं भाशा की बात कराता हम भाशा ऐसी बोलते हैं vraisome India क्या है कि आ just taking India है the अखां99 है हमारी बाशा यह अशी होती है हम लोगों के घर जाते हैं में सत्ताण जी किया बहुत साल परें इंद और में किया थो योँने परीजह करा हा एक यह बड़ा वारी सुन रहा हूं कि हम लोग क्या बोलते हैं मैं पता नहीं चलता हमारी भाशा ऐसी है कि हमें मालूम नहीं पड़ता मैं उज्जन गया हमारे मित्र किया थे खो अंग्रीजी बोलने में आदमी सुच्छा सुना तो उसका दोस्त का दोस्त गली पे से बाहर निकल लाता उसस तो यह हमारी भाश है अच्छा हम हम इतने सतनी टाइम आपके लिए बश्मान करता हूं और आज से नहीं पिछले 35 सालों से जब इतना साथा मंच पया और हमेशा नहीं कविता सुनाने वालों और पढ़ने वालों कहता हूं गोरव तुम भी बहुत तुम को भी मैंने पहले सतन और बालकवी बहरागी को सुनना चाहिए बैठके के कविता ऐसे पढ़िगा तो उनका मैं बहुत संबान करता हूं और वो मुझे बहुत सने करते हैं बहुत क्यार करते हैं तो हम उन्हें अंत में सुनेंगे लेकिन अच्छा आप मुझसे बात करते हैं नहीं बहुत अन नाउंसमेंट करता हूँ, तो बहन और भाईयों, चाय ओहूर की बच्ची, महबत दूर से अच्छी, सच्चाय छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से, और खुश्बू आ नहीं सकती कभी कागट के फूलों से, दो नंबर के अलमारी का चार नंबर दबाना, ऊपर वाबर नीचे हमायों बीच में शेर्षा का पजामा, पांचो रुपे आप खर्च कर डालते हैं तमाकू पे, पांचो रुपे आप खर्च कर डालते हैं सिग्रेट पे, पांचो रुपे आप खर्च कर डालते हैं बसों में, पांचो रुपे आप खर्च कर डालते हैं अपने पूरा सीडी का सेट है बार सिर्फ अठारा सेट बचे है जाकर कुष्टी करिए जो जीतेगा वो ले जाएगा नहीं नहीं ये आप जरूर सीडी खरी दिये उनसे गरीब बच्चों का भला होगा आज हरियुम बवार जी जो भी अपना पैसा लेकर जाते हैं वो गरीब बच्चों को भला करते हैं उनका देखो ये व्यापार हमें आता है आप तो सीडी बना के बैठ के बेटे का कौन बेशने वाले तो हमें ना अगले नितनी बारिक बात कर दी कि समझ में आगी तो आपको मज़ा आ जाएगा मुझे देखके बोला बाइसाब बाभी जी के लिए स्वाड़ी चाहिए और डंकी दिखाऊ यह माल बेशना आता है हमें हम तो किसी को बेश दे हम आजमी को बेश दे और हम को भशा ले उस रात पैदा नहीं हुए बैंगलोर से आ रहा था उपर लेटा वाथा ट्रेन में नीचे तो चाचा बथे जा आपस में बात कर रहे ते एक नहीं की चेन की खीज दे और रूप रूप जाएगी तो कर ना है रूपती एक नहीं तो सुनना रूपती है कि नहीं तो बोले नहीं नहीं यह आप मैंने खीजू का निखावाए 500 जुर्माणा अपने पास घाली 300 रूपह है उसरे जेब चेक की बहले 200 रूपह मेरे पास हैं खीचले होगी जो देखी जाएग मुझे उतारा भोले खीछी मैंनका या सर खीछी भोले क्यों मैंनका लुट लिया सालों ने 300 इसके पास है 200 इसके पास है तो 300 और 200 मिलाके 500 पांसो उनमे के स्ङीर्यंप परड़ की बाहट है लेके जाइए इन के बच्चे दुआय देंगे जबी तक हुए नहीं है तो मित्रों ये आनंद की बाते हैं मुझे लोग है आज कमिशन बनता है मेरा कमिशन देखिए आप देश भक्त आदमी दूसरों को कमिशन बाट रहा है ये हमारे देश की पीड़ा है दो पैग लगा के आदमी शराब बन्दी पे भाशन देता है ये हमारे देश की पीड़ा है मैं बता रहा हूँ आपको हमारे देश की समस्या यही है हम चाहते हैं कि बदलाव हो लेकिन स्वयम में नहुँद मैं बहुत गंभीर बातें करता हूं इतने यह जो मैं कर रहा हूं पर जाना जाता हूं और आपने बहुत प्यार दिया मुझे وہاں पँचा दिया इतना बड़ा स्टार बना दिया लेकिन यजिवाने यह लोग मुझे कहते हैं कि आप देश की बड़ी बातें करते हैं आप खुढ करते हैं मैं बिल्कुल ठीक है पैसे मे लेके काम देए काम क करता हूं मैं तो आप हासिक नाम पर टेले विजिन पर जे इतनी फूरता आ गई है जहां पर मैं कुछ कारिक्रम देखता हूं तो मुझे शर्म आती है एक ऐसी दादी जो हर व्यक्ति को चूमना चाहती है एक ऐसी बुआ जो शादी के लिए बेताब है एक पती जो अपनी पत कराती भी है वहां राजस्थाने भी है और हम बात में जवादन पर जैजिनेंडर बोलते हैं यह हमें अच्छा लगता है हमें महसूस होता है कि हम उस एक कारिक्रम में काम करते हैं जो देश को आगे बढ़ाता है हम देश को संस्क्ति दे रहें और इश्वर ने हमें ऐसा अधारन हमारे कारिक्रम ने पूरी दुनिया को दिया बढ़ना अश्लीलता और फूरता ने जिस तरह से कबजा कर लिया है नित्यान तुशार एक बहुत बढ़िया बात कहते हैं कि हमें बहुत खूबसूरत नजर आ रही है यह राहें तबाही के घर जा रही है और रहा सहा आपके बच्चों के अगर कुछ नहीं बचाए आज के बच्चों को पूछी आप उनको 36 रुपे ला 36 मीन्स जी करेगा जूते निकाल के बताओं गिनके एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौदस यह भाव होना चाहिए और फूर उपर से फेस्बुक और वाटसे आप कलपना करो आप फेस्बुक तो ऐसी चीज है फेस्बुक पर कोई आप जैसे कलपना करो जास्व मंझू दिक्षित है लूने अपना फेसबुक अरा पर मंध डाल दिया जैसे मान दीजिए जैसे आज ही होटल से यहां पे इनको आना ओना कमेंट डाल गया कि आज में होटल से कारक्टर मस्थल तक पैदल आई है तो आप नीचे कमेंट देखना लोगों के वहाँ स्वीट कितनी अच्छी हैं आप कितना बढ़िया आप कितना सोचती है अब यही कमेंट हर्यों पमवार डाल दे मैं होटल से यहां तक पैदल आया तो थोड़ा चला भी करो पेट कम होगा ये ये हमारे भाव ऐसे है बच्चे बिगड़ जाते हैं बच्चा पी रहा था सिग्रेट पिता जी आया है जेब में डाल दी खट से अब पिता जी आया है सिग्रेट पी रहा था बोले नहीं तो बोले दुआ का से निकल रहा है बोले बात ही आपने दिल जलाने वाली बोली ह तो यह जीवन है लेकिन जो पमार जी ने जो विशे कहा मैं उसके सिर्फ अपनी एक पंक्ती कहना चाहता हूं मैंने इससे बहतर कुछ लिखा नहीं सिर्फ एक पंक्ती की बात पमार जी जी ने हो कहा उसके हमें सोचना चाहिए इस देश का कोई युवा जब सीमाओं पर शहीद होता है तो मैंने सिर्फ एक पंक्ति की कविता लिखी कि जिस दिन तू शहीद हुआ न जाने किस तरह तेरी माँ सोई होगी मैं तो बस इतना जानू वो गोली भी तेरे सीने में उतरने से पहले रोई होगी और इस देश को भाशाएं बदल नहीं होगी कविताओं से इस देश में बदलाव नहीं आएगा फोन गिफ्ट किया है जब फोन खो गया तर मिल गया क्या बात एक अंधेरी से आया है तेक्सी से वापस आया है ये मुंबई की इमानदारी है सलाम करते हैं मुंबई को लेकिन आप अगले ये देखे ये हमारी इमानदारी है हमें हाँ मिल गया और कुछ क्या पुलिस को लिखी थी तो पर तो कभी नहीं मिलता नहीं आया आया देखिए मैं यकीन मानी है अज़ा हाँ देखा और बोलो हाँ अगर नहीं बाथचीत हो जाए पूरी आई जो एक चली कोई बार कि भावुक आदी होता है भाहुकहोता है ऑच्छ भावुक होता है और अपनी राय देना जरूर उसको राय देनी होती है नहीं गहाँ और मिरू मिट णुक्त भारती आद्मि hemos तुने देखा भी है यह होगा आजमी तो आदमी हमारे जोदपूर में आदमी तोता बेच रहा था तोते की कीमत 20,000 रुपए हमारी भाशा का अनन देखना तो किसी ने आगे का 20,000 रुपए का तोता कमाल का तोता है सब एक टांग उठाओ हिंदी बोलता है दूसरी टांग उ ये जो आनन देखने दूसरी ये वियुこう अनन देखने जारह बर्मारी चाहरे जो हम सब कहते हैं मेरे को कई पर लोग कहते हैं कि शैलीष जी आप खड़े हो कि देश में ब्रش्टाचार के खिलाफ नहीं बोलते हैं मैं नहीं बोलता कि इस लिए नहीं बोलता कि मैं ब्रश पुलिस वाले को दो सो रुपे दे के छूट के जाना चाहते हैं किया मैं बस्टाचार के खिलाफ बात करूँगा। क्या मैं बस्टाचार के खिलाफ बात करूँगा। मैं सत्तन जी की भूमिका में ख़लाओं फिर उन्हें बुलाना चाहता हूं वो जो व्यक्ति सच बोलता है और कई वर्षों से बोलता है सच बोलने की आवशक्ता इसी मुल्क में सुनना राजबाई जैवन ती बैन आपको गता हूं शंकरदी सच बोलने की आवशक्ता केलाश जी आप भी पेठे में सच बोलने की आवशक्ता इसी मुल्क में कैसा देश है साब कमाल का देश है अद्बुत देश है हमारे यहां इस देश के अंदर विद्याबालन जी की शादी हुई मेहंदी का कारिक्रम एक घंटे और पिता की शादी हुई मीडिया की ओपर मैं नहीं कहता है कि नहीं चलाई है ज़रूर दिखाईए मुझे आपकी शादी के मेहंदी के कारिक्रमों से कोई आपत्ती नहीं आप मेरी इंडस्ट्री के लोग हैं लेकिन जिस देश में फिल्मी हिरोईन की शादियों की महंदी को तो इतनी तवज़ दी जाती है लेकिन जिस तुकाराम ने बंदुक की नाल पकड़ के कसाब को जिंदा पकड़ लिया उसके परिवार का हाल जब न पूछा जाए तब इस है इस देश की राजधानी में न केवल रोका गया पूस्ताच की गई और देश के मंत्रियों के कामा पर जू नहीं रहेंगी तब सच बोलने की आवज़ शक्ता है अद्बुद देशे जहां जेहूं और चावल ना होने से किसान आत्मत्या करते हैं और सिम कार्ड मुद्व से काम करवाते हैं और हम कहते हैं कि बाल मजदूरी कराने मादों को तो फासी बचान देना चाहिए ये छोटू पीन चाहिए ये हमारा सच है तब गोविन प्याजी की से में तुम्ती मुझे याद आती है तो फुरसत तो मुझे भी की बहुत देश के लिए जब पेट भग है मेरे देश पे आपका पड़ोसी देश आपके देश में कितनी भी बदमाशिया क्यों न करें कितने भी आतकवादी क्यों भेजें लेकिन जब वहां मासूम जानों का कतल होता है ना तो मेरी देश के हर आँख से आसू बैते हैं ये मेरा देश है ये मेरी संसक्तिती है ये क्या गुजरी होगी उस माँ पे जिसके बच्चे ने सुबह ये कहा होगा कि मैं आज स्कूल नहीं जाना चाहता और वो शाम को लोट के नहीं आया आतंकवात का कोई देश नहीं होता कोई मजभ नहीं होता जहान कहीं भी है वो मानवता के खिलाफ है लेकिन अगर कोई हम पे वार करे हम चुप रहे तो सिर्फ दो पंक्तिया कहके मैं उन्हें बुलाना चाहता हूं जो मेरी अपनी भाषा के हम भी प्रशंसक नहीं है कोई आता और हम पर हमला करके चला जाता है और हम मौन रहते हैं सच है इरादे हमारे विजवनसक नहीं है और अकारण युद्ध के हम भी प्रशंसक नहीं है अहिंसा के पुजारी है हम लेकिन सुनले दुनिया अहिंसक है हम नपुनसक नहीं है और मैं ऐसे व्यक्ति को आपके समक्ष बलाना चाहता हूँ जिसने पूरी शिद्दत के साथ पूरी मरदानगी के साथ पूरे तेवर के साथ पूरे जोर के साथ पिछले पचास वर्षों से हिंदी कविता की अलग मंचों पे जगा रखी है वो जब जाके बोलते हैं तो लोग कहते हैं एक कुछ दिर और बोलें एक कुछ दिर और बोलें उद्यपरताब जी कहते हैं कि ये ने समझो कि गीत लिखने की मुझे आदत पड़ गई है या विरहे में गुन गुनाने की लट पड़ गई है सत्नायन सत्न लिखें तो ये समझो कि देश को कभी की ज़रुरत पड़ गई है जोरदार का लिखना मैं शुरू से आखरी तक बोलता रहा हूँ और ये जाने वालों को प्रणाम करता हूँ ज़्यादा समय नहीं लूँगा पांच मिनिट अपनी बात करूँगा कितना समय है अरे फिर तो कोई बात नहीं है आप बड़ी देर से यहाँ पर बेठे हुए है मैंने सब के लिए तालिया बज़वाई है शेलेश की तरह मैं भी तालिया नहीं मांगता किवल शान्ती मांगता हूँ एकाघ्रता मांगता हूँ एक शित्ता मांगता हूँ और इस मंच की दूरी को दूर करना चाहता हूँ यह मंच उचा है आप नीचे इसका ठाल रच-वंच नीच नहीं है तरह जू के जिस पल्ले पर बज़वल होता है वो नीचे रहता है जिस पर कुछ नहीं होता है वो उपर रहता है एक जमाना था जब इस देश में कवी सिम्वासन के नीचे खड़ा हो करके कविता पुलता था और राजा मुंडी हिला करके उसे सुनता था लेकिन आज इस प्रजातंत्र में परिस्थितियां बदल गई है र योम जी ने भी कहा सभी ने कहा शेलेश ने भी कहा मैं कई तरीके से पढ़ता हूं लेकिन इसी की प्रासंगिक ताए देश के नेता मोदी हो गए प्रदान मंत्री हो गए अकबारों में छपा हर हर मोदी घर घर मोदी हर हर मोदी घर घर मोदी का नारा सुनकर के एक नेता चक्राया बननाया और बुला ये चाय वाला ये चाय वाला प्रधान मंत्री बनेगा रस्ते का पत्थर हिमाले बन के तनेगा रस्ते का पत्थर हिमाले बन कर करेदेगा हमने कहा नेता जी आप तो हम तो वो और आप आरे वो तो अपमान उठाने को हुआ है पेदा और तुम ले चुके सम्मान की ठेकेदारी अनगीनत डाक खाके भी सफेद हो अब तक आर में तुमने सदा अचूती बाजी मारी अरे तुमने निर्मान दुलनिया के गहने बोश दिये मा का शरंगार नोज खुद का तन सजाया है तुमने हर बच्चे से माता का दूद छीना है तुमने हर भूखे का निवाला छीन काया है नैंसुक जी तुम्हे किस नाम से पुकारे वो यहाँ नैंसुक जी तुम्हे किस नाम से पुकारे हम आप तो स्वर्ग से आये खुदा के बंदे हैं पर उस चाय वाले का कुछ बयान है यो कि यहाँ मशालची सबंधे है उस चाय वाले का कुछ बयान है यो कि यहाँ मशालची सबंधे है हुजूर आपने बिल्कुल ठीक परमाया हुजूर आपने बिल्कुल ठीक परमाया वो चाय वाला है बजपन से उसको अभाओने पालाए जी हाँ हुजूर आपने ठीक फरमाया जी हाँ हुजूर आपने ठीक फरमाया वो चायवाला है बजपन को उससे बजपन से बजपनने उसको अभाओने पालाए उसके पास विश्वास की पूंजी है आत्मा में बल है विश्वास धनुस लिये अरजुन सा अटल है राजनीती दलदल में खिलता हुआ कमल है राजनीती दलदल जी हाँ उजूर आपने ठीद परमाया आपने ठीद परमाया वो चायवाला है बज़पन से उसको अभावने पाला है उसके पास उत्साह की पुझी है आत्मा में बल है पुरशार तो धनुस लिया है अरजुन सा अटल है और उसके पास राजनीती दलदल में खिलता हुआ कमल है और उसके पास एक आत्म मानवता का संबल है एक आत्म मानवता का उसमें बल है हरे हुजूर मुश्किल से उसके मुँ पहुचानी वाला है जी हाँ हुजूर वो चाय वाला है हुजूर वो चाय बेशता है हुजूर वो चाय बेशता है वो चाय बेशता है इमान नहीं बेशता स्वार्थ के लिए वो खांदान नहीं बेशता स्वाबी मानी है वो स्वाबी मान नहीं बेशता अरे हुजूर आपकी तरह वो हिंदोस्तान नहीं बेशता अरे तूफा भुकंप से लड़ता है आख से टकराता है भुकंप से लड़ता है आख से टकराता है जनमत का संबल्य बढ़ता ही जाता है जन्मत का संबल बढ़ता ही जाता है दीन दुखियों के लिए मा से बिछुल गया भारत माता के लिए मा से बिछुल गया दीन दुखियों के लिए आने वाले कल के लिए वो बन गया उजाला है जी हाँ हुजूर वो चायवाला है बहुत बहुत धन्यवाद समय की अपनी मरियादा उसको आपने सुना सच्चा है अपसे अच्छी कविता पढ़ रहा हूँ कि सच्चा है अपना प्यार तो फिर क्या जहां का डर गुलबन के गुलिष्टाने चमन में खिलेंगे हम इस खण बिछुड रहे हैं तो कोई गम नहीं करो अगली बहार आई तो फिर से मिलेंगे हम बहुत बहुत धन्यवाद भोलिएगा भारत मतला की कि अपना प्यार